हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो तुलसी के प्लांट पे है। विंटर में अक्सर तुलसी के पौधे ख़राब हो जाते हैं, तो क्यों ख़राब होते हैं, क्या समस्या इन पे आती है, आज का वीडियो इन सारी ही बातों पे है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप इस साल अपने तुलसी के पौधों को आसानी से बचा सकें। सबसे पहले बात करें अगर कि विंटर में तुलसी के पौधे क्यों ख़राब होते हैं, तो इसलिए ख़राब होते हैं फ्रेंड्स क्योंकि जो सर्दियों की ठंडी हवाएँ होती हैं उन्हें ये बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से ये ख़राब होते हैं। क्योंकि तुलसी के पौधे गर्म एटमॉस्फेयर को पसंद करते हैं, उन्हें थोड़ा गर्माइश पसंद होती है। इसीलिए जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो जो फ्रॉस्ट गिरता है उससे ही हमारे पौधे ख़राब होते हैं। तो बस कुछ ही बातों का ख्याल रख के हम अपने तुलसी के पौधों को काफ़ी आसानी से बचा सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर तुलसी के पौधे ज़मीन पे लगे हुए हैं तब उन्हें बहुत ही कम नुकसान होता है, वो अच्छे से चल जाते हैं, सरवाइव कर जाते हैं। लेकिन अगर पॉट में लगे हुए हैं तो हमें कोशिश यही करनी चाहिए कि तुलसी के पौधों को हम मिट्टी के पॉट में लगाएँ। मिट्टी के पॉट में थोड़ी कम समस्याएँ आती हैं, लेकिन अगर नहीं है, प्लास्टिक के हैं तो कोई बात नहीं। मेरे भी काफ़ी सारे प्लांट प्लास्टिक के पॉट में ही लगे हुए हैं। प्लास्टिक के पॉट में अगर आपका तुलसी का पौधा लगा हुआ है तो हमें थोड़ा उसकी एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ेगी। एक्स्ट्रा केयर इसलिए क्योंकि प्लास्टिक के जो पॉट होते हैं उनमें नमी रह जाती है, मिट्टी में जब हम पानी डालते हैं तो वो काफ़ी टाइम तक गीला रह जाता है। तो हमें ध्यान यही रखना है कि मिट्टी अच्छे से ड्राई हो जाए, ऑलमोस्ट आधे से ज़्यादा पॉट आपका ड्राई हो जाए तभी आपको मिट्टी में पानी डालना है दोबारा तुलसी के पौधे में, विंटर में खास करके। तुलसी के पौधे थोड़ा बहुत ड्राइनेस को बर्दाश्त कर जाते हैं, लेकिन जो उनकी मिट्टी में जो गीलापन रहता है, मिट्टी अगर सौगी रहेगी तो उसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। एकदम से ही आपके पौधों की जो जड़ें हैं वो ख़राब हो जाएंगी और देखते ही देखते पौधा बिल्कुल डेड हो जाएगा। पानी का ख्याल रखने के बाद हमें दूसरा जो ख्याल रखना है वो ये है कि तुलसी के पौधे की हमें लगातार रेगुलर से प्रूनिंग करते रहनी चाहिए, यानी कि सॉफ्ट प्रूनिंग या ट्रिमिंग कहिए या पिंचिंग कहिए, तो मतलब एक तरह से हमें पौधे को मेंटेन करके रखना चाहिए, एक शेप में रखना चाहिए। लेगी लेगी होने से पौधा जल्दी ख़राब हो जाता है और दूसरा वो अच्छा भी नहीं लगता है देखने में। मेरे भी जो दो पॉट आप पीछे देख रहे हैं, ग्रीन वाली तुलसी लगी है जिनमें, उनकी ब्रांचेस आप देखिए किस तरह से लेगी लेगी सी हो गई हैं, तो उनमें देखने में देखिए बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही हैं। और जो ये सामने मैं आपको दिखा रही हूँ छोटी वाली रेड वाली तुलसी लगी हुई है, इनकी ब्रांचेस आप देखिए ट्रिम की हुई हैं, तो ये एक अच्छे शेप में है। तो एक कारण तो ये है कि पौधा देखने में भी अच्छा लगेगा, दूसरा है कि जब ब्रांचेस काफ़ी लेगी लेगी सी हो जाती हैं तो वो ख़राब होने लगती हैं, बीच बीच से खाली होने लगती हैं और सूखने लगती हैं।
मेरे जो दो पॉट आप देख रहे हैं पीछे रखे हुए, वो एक्चुअली मेरा नीचे रखे हुए हैं और मतलब कि नीचे रखे हुए हैं, ये बाकी की टेरेस पे रखी हुई हैं, तो वो थोड़ा मेरे ऊपर साइड विंडो पे रखे हुए हैं, जिसकी वजह से उनकी मैं रेगुलर केयर नहीं कर पाती हूँ और इसी वजह से वो थोड़े लैगी हो गए हैं। अभी मैं उन्हें इसीलिए निकाल के लेके आई हूँ ताकि मैं उनमें थोड़ा मिट्टी भी चेंज करूँगी, थोड़ी गोबर की खाद वगैरह डाल के उनकी ट्रिमिंग करूँगी तो वो फिर से सही हो जाएंगे। तो ये तो हो गई मिट्टी पानी की बात फ्रेंड्स। इसके बाद तुलसी के पौधे पे अक्सर आपको विंटर में काफ़ी सारी समस्याएं यानी कि बीमारियां भी देखने को मिलेंगी। एक तो उस पर जाला लगता है, यानी कि आपकी पत जो पौधा है उनकी पत्तियों पे यूँ लगेगा जैसे ऊपर से जाला लगा हुआ है, तो स्पाइडर माइट्स पत्तियों को कवर कर देते हैं, जिसकी वजह से पौधा आपका बेजान सा लगने लगता है। रस ले लेता है, तुलसियों के पत्ते जो होते हैं उनमें से रस ले लेता है, जिससे जिस, जिसके कारण से पौधा बेजान सा हो जाता है। और दूसरा जो आप वाइट पैचेस देख पा रहे हैं मेरे ग्रीन वाली तुलसी में, ये ये होता है नमी के कारण से। अगर मिट्टी में जड़ों में नमी रह गई ज़्यादा देर तक तो ये आपको समस्या देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी आसानी से सॉल्व भी हो जाती है। मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी कि किस तरह से इन्हें ख़त्म करना है। और तीसरी समस्या जो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी वो है स्पाई ब्लैक एफिड्स। ब्लैक एफिड्स भी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे तुलसी के पौधे पे। तो इन सब का सलूशन एक ही है, आप इन पे पंद्रह बीस दिन में पेस्टिसाइड का स्प्रे करते रहेंगे तो आपके जो पौधे हैं वो बचे रहेंगे। तुलसी का पौधा क्योंकि एडिबल होता है, हम इसे खाने में, चाय वगैरह में यूज़ करते हैं, बल्कि विंटर में तो काफ़ी ज़्यादा इनका यूज़ होता है। तो हम इस पर कोई भी केमिकल स्प्रे नहीं करेंगे, हम होममेड ही करेंगे। अगर आप चाहें तो नीम ऑयल का भी कर सकते हैं और चाहें तो बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, मैंने बेकिंग सोडा बोला है, बेकिंग पाउडर नहीं। बेकिंग सोडा जो खाने में यूज़ होता है उसका आप आधा चम्मच ले लीजिए, एक लीटर पानी में घोलिए और उसमें कुछ भी मत ऐड करिए, सिर्फ उसी से ही आप पूरे पौधे को स्प्रे कर दीजिए। उससे काफ़ी हद तक सारी समस्याएं ख़त्म हो जाती हैं। जो ये स्पाइडर माइट्स और ब्लैक एपिड्स की जो मैंने बताई, यहाँ तक कि ये वाइट पैचेस वाली समस्या भी उसी से सॉल्व हो जाती है। इसके अलावा जो सिनेमन पाउडर होता है, अगर वो पाउडर फॉर्म में है आपके पास तो उसे भी पानी में घोल के आप उसका भी स्प्रे कर सकते हैं। इस तरह से आप होममेड पेस्टिसाइड से अपने तुलसी के पौधों को आराम से बचा सकते हैं किसी भी बीमारी से।
मेरे जो आप तुलसी के पौधे देख रहे हैं, जिन, ये देखिए, ये फ्रेश दिख रहा है आपको। इसके अलावा जो ये पीछे रखे हुए हैं, इन पे जो झुकी झुकी सी पत्तियाँ दिख रही हैं, वो इसलिए हैं क्योंकि ये पौधे अभी अभी मैंने दो दिन पहले ही इनमें शिफ्ट किए हैं। ये गार्डन में जैसे बहुत सारे निकल आते हैं तो रोज़ प्लांट पे काफ़ी सारे निकल आए थे तो दो दिन पहले ही मैंने इन्हें इनमें शिफ्ट किया है। इसी वजह से इनकी जो पत्तियाँ हैं झुकी झुकी सी हैं, बाकी ये धीरे धीरे ठीक हो जाएँगे। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताऊँ कि तुलसी के पौधों को हमें रखना कहाँ है। विंटर में तुलसी के पौधों को हमें थोड़ा सा शेड प्रोवाइड करना है। शेड इसलिए क्योंकि सनलाइट से तो इन्हें कोई इशू नहीं होगा, ये फुल सन को पसंद करेंगे, लेकिन जो रात में होता है ठंडी हवाएँ चलती हैं या जो फ्रॉस्ट गिरता है, ओला गिरता है जिसे कहते हैं, तो उससे हमें बचाना है। तो कोशिश यही करनी है कि हमें थोड़ा ऐसे जगह पे रखना है जहाँ पे ऊपर से शेड हो और नीचे उन्हें सनलाइट भी मिले, पूरे दिन भर उन्हें अच्छे से सनलाइट मिले, लेकिन ऊपर से कवर किया हुआ हो ताकि साइड से उन्हें धूप भी मिले और ऊपर से वो ढके भी हों। अगर आप इस तरह से ढक के रखेंगे अपने तुलसी के पौधों को तो बिल्कुल आपकी तुलसी के पौधे विंटर में नहीं ख़राब होंगे, ये मैं गारंटी लेती हूँ। अब मान लीजिए कि आपके तुलसी के पौधे ख़राब हो ही चुके हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि पौधा सूख रहा है, तब आप उसे फिर भी बचाने की कोशिश कर सकते हैं। आप मिट्टी की गुड़ाई करिए, उसमें अच्छे से सड़ी हुई गोबर की खाद की एक लेयर लगा दीजिए ऊपर से, पौधे की थोड़ी सी ट्रिमिंग कर दीजिए और शेड में रख दीजिए। तो इस तरीके से अगर आप करेंगे तो बिल्कुल जो सूखी हुई डंडियाँ हैं उनमें हरी हरी पत्तियाँ बाद में निकल आएंगी। ऐसा करने से आप तुलसी के सूखे हुए पौधे को भी बचा सकते हैं। फर्टिलाइज़र की बात करें तो आप गोबर की खाद भी दे सकते हैं मिट्टी में। लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर आप डालना चाहते हैं, वैसे तो इनमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अगर आप डालना चाहते हैं तो सरसों खली का आप लिक्विड फर्टिलाइज़र पतला सा बना के पंद्रह बीस दिन में एक बार या मंथली एक बार भी डालेंगे तो ठीक है, इनके लिए इन्हें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।